वो यीशु मसीह की सामर्थ्य में होता है। जैसे हम प्रभु यीशु मसीह की शिक्षाओं को फॉलो करने लग जाते हैं, जीवन बदलता है। लोग, आप नहीं, लोग गवाही देंगे कि ये व्यक्ति बदल चुका है, इसके जीवन में ऐसा बदलाव कैसे आया। पहले ये बंदा बहुत गंदा था, ये बंदा पहले बड़ा ही दुष्टता के और अनैतिक प्रकार से काम करता था, इनका बातचीत करने का तरीका बड़ा बेहुदा था, गंदा था, अब ये कैसे बदल गया। तो जब यीशु मसीह जीवन में आता है तो वो इंसान बदल जाता है, क्योंकि यीशु मसीह के पास में वो ताकत है कि वो जिंदगियों को बदलता है। क्योंकि यीशु मसीह इस पृथ्वी पर जिंदगी को बदलने के लिए आया था। लोग कहते हैं यीशु मसीह धर्म को परिवर्तित करता है। मैं बता दूं, ये सिर्फ झूठ है, ये मिथ्या है, ये बेसलेस बातें हैं। यीशु मसीह धर्म को नहीं परंतु वो जीवन को बदलता है। जैसे यीशु मसीह का आगमन हमारे जीवन में होता है तो वो व्यक्ति का जीवन बदल जाता है, उसकी भाषा, उसका बोलचाल, उसका व्यवहार, उसका रहन सहन बदल जाता है। यीशु मसीह आपके नाम को नहीं बदलेगा, आपके जात पात को नहीं बदलेगा, आपका कुछ भी वो नहीं बदलेगा, आपको इनर, जो इनर लाइफ है उसको वो चेंज कर देता है। एक बदला हुआ जीवन, एक वास्तव में इंसान को एक पहचान मिलता है कि इंसान इंसान बन जाता है उसमें। जब यीशु मसीह जीवन में आता है तब इंसान इंसान के रूप में जानते हैं, तब इंसान अपने आप को जानने पाता है कि हम कौन हैं, हम परमेश्वर के परिवार के लोग हैं। परमेश्वर ने हमें अपनी स्वरूप, स्वरूप और समानता में बनाया। I am created in the image of God. मैं परमेश्वर के स्वरूप और समानता में सृजा गया हूं और मैं परमेश्वर को रिप्रेजेंट करता हूं इस पृथ्वी पर, क्योंकि परमेश्वर ने हमें अपने स्वरूप में बनाया है। और हम क्या जानवरों के जैसा बिहेव कर रहे हैं, हम क्या जानवरों के जैसा आपस में लड़ झगड़ रहे हैं। परमेश्वर ने कभी किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं किया, सबसे परमेश्वर एक समान प्यार करते हैं, क्योंकि वेद उपनिषद में लिखा है ऐ सर्वेश्वर, वो सबका ईश्वर है। हमारे जो ऋषि मुनि हुआ करते थे उन्होंने कहा अहम ब्रह्मास्मि, क्योंकि उन्होंने इस बात को ज्ञान के द्वारा, उस परमेश्वर के साथ एक सार्थक संगति के प्रयास के द्वारा, मंत्रोच्चारण के द्वारा, उस भक्ति में लीन होने के द्वारा, उस परमात्मा की संगति के द्वारा इस चीज को जानने पाए कि अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही ब्रह्म हूं, मैं ही परमेश्वर हूं। मतलब इसका भावार्थ यह है कि जब हम उस परमेश्वर को, सच्चे ईश्वर को, जगतकर्ता प्रभु परमेश्वर, एकमात्र सर्वशक्तिमान परमेश्वर को जान जाते हैं तो हम उसके तद्रूप हो जाते हैं और फिर किसी दुष्ट का कोई बस हमारे ऊपर नहीं चलता। कोई भी दुष्ट शैतानी हैवानी ताकत बदरूहें हमें परेशान नहीं कर सकती, क्योंकि we are created in the likeness, in the image of God. हम परमेश्वर के स्वरूप समानता में सिरजे गए हैं। तो यह है परमेश्वर की शिक्षा, यह है वो ज्ञान, है ना। जब हम परमेश्वर पिता से जब वो ज्ञान को हासिल करते हैं तब हमें समझ में आता है कि हम राजाओं के राजा के परिवार से बिलोंग करते हैं। हम उस पुरोहित के, हम उस राजाओं के राजा, प्रभुओं के प्रभु के खानदान से बिलोंग करते हैं और हम सच्चे पुरोहित हैं। हम सबसे अच्छे पुरोहित बन जाते हैं, पृष्ठ बन जाते हैं। परमेश्वर ने हमें और आपको एक याजकों का, एक पुजारियों का, एक पंडितों का समाज बनाया है, एक राज्य बनाया है। तब हम सच्चे पंडित बन जाते हैं। तो गाइस, आज ही आप यीशु मसीह पर विश्वास करें। जो व्यक्ति आज इस धरती पर अपने आप को पंडित समझते हैं और परमेश्वर से दूर है, परमेश्वर को नहीं जानते, वे छाती पीटेंगे और आपके लिए कहेंगे कि भाई पृथ्वी पर तो मैं पंडित था, लेकिन ये यह व्यक्ति जो किसी अन्य समाज से था, ये किसी अन्य जाति से था, ये कैसे यहाँ पे पंडित बन के बैठा है? तो यीशु मसीह हमारे जीवन को बदलता है, वो सिर्फ और सिर्फ वो ज्ञान के द्वारा होगा। तब आपको सच्ची पहचान मिलेगी कि आप कौन हैं, हु आर यू. तो गाइस, आज ही आप यीशु मसीह की शिक्षाओं को आज ही ग्रहण करें, तब आप जान पाएंगे कि आप कौन हैं। तो चार बातें, यीशु मसीह की शिक्षाओं को आप ग्रहण करें और उसको आप फॉलो भी करें और आप बराबर संगति करें। यीशु मसीह के विश्वासी लोगों की आप संगति करें, जो यीशु मसीह की शिक्षाओं को फॉलो करते हैं उनकी संगति करें। और जब भी आप संगति करते हैं तो रोटी तोड़ना ना भूलें, क्योंकि वो किसी भोज से बढ़ करके है रोटी तोड़ना, उसके बहुत बड़ी आशीषें हैं, एक अलग सब्जेक्ट है ये। और बराबर प्रार्थना में हमें करना है, जब भी हम मिलते हैं, इकट्ठे होते हैं, संग मिल करके सारी बातों के लिए प्रार्थना करना है, इस परमेश्वर का धन्यवाद करना है। Thank you for watching this video. God bless you all.